उत्तर प्रदेश के आजमगढ़ और रामपुर में उपचुनाव के लिए 23 जून को मतदान हुआ। वोटिंग के बीच आजमगढ़ के एक बूथ पर कई महिला बीएलओ द्वारा भगवा रंग की साड़ी पहनकर ड्यूटी करने को लेकर बवाल मच गया। आजमगढ़ के डीएवी डिग्री कॉलेज में स्थित बूथ संख्या 342 का पूरा मामला है। महिला बीएलओ का कहना है, झूठ मूठ का इसे इश्यू बनाया जा रहा है। बीएलओ साधना श्रीवास्तव ने कहा, हम लोगों को किसी पार्टी से कोई मतलब नहीं। हम लोग आंगनवाड़ी का 15 अगस्त और 26 जनवरी का ड्रेस बनाए हैं। गलती से हम लोगों ने इसी ड्रेस को पहन लिया। उन्होंने बताया कि हम लोगों का आंगनवाड़ी का ड्रेस है 15 अगस्त और 26 जनवरी को पहनते हैं। बाकी अन्य दिन हम लोग गुलाबी साड़ी पहनकर काम करते हैं। उन्होंने कहा कि गलती से ये ड्रेस पहन ली है, इसके लिए सभी पार्टी से सॉरी बोल रहे हैं। उन्होंने ये भी कहा कि उनके साथी लोगों ने बारी बारी से अपनी ड्रेस भी चेंज कर ली। वहीं इस पूरे मामले पर एसडीएम सदर बी आर चौधरी का कहना है, अमृत महोत्सव के दौरान चल रहे कार्यक्रम में ये ड्रेस कोड है, लेकिन उन्हें बीएलओ को ये ड्रेस पहनकर नहीं आना चाहिए। बता दें कि Samajwadi Party का गढ़ समझी जाने वाली आजमगढ़ और रामपुर संसदीय सीटों से चुनाव लड़ रहे 19 उम्मीदवारों की चुनावी किस्मत का फैसला 35 लाख से ज़्यादा मतदाता करेंगे। Samajwadi Party प्रमुख अखिलेश यादव द्वारा आजमगढ़ सीट से त्याग पत्र देने, रामपुर सीट से वरिष्ठ सपा नेता आज़म खां के त्याग पत्र देने से इन दोनों सीटों पर चुनाव आवश्यक हो गया था। अखिलेश यादव और आज़म खां इस साल की शुरुआत में हुए विधानसभा चुनाव में विधायक चुने गए।